उसमें कोई सच नहीं होता, क्योंकि सोचल मीडिया में लोग अपनी तरफ से जो दिखाना चाहें, वो दिखाते हैं, सचाही है, जो भी विडियो वाइरल हुआ है, उसमें सबसे बड़ी सचाही है कि अगर आप एंटी इंडिया स्टोगन्स लगाएंगे, और अगर आप यह मुर्दाबाद का फिर कश्मीर के बारे में बात करेंगे, तो फिर बंदा किसी तरीके से तो रियाइक करेंगे, और फिर हसके चला जाएगा, तो सिरब यही कारण था कि वहाँ पर दो या तीन पाकिसानी लोग थे, जो एंटी इंडिया चीज़े बोल रहे थे, पाकिर हिं करेंगे, तो आप क्या एक्सपेक्ट करते हैं कि हसके चला जाओं या कुछ ना बोलके चला जाओं उस तरीके के तो मैं घखती हूं भी नहीं, सब क्या कहेंगे ऐसे लोगों को आप क्या मैश देखने आए तो आप अपनी टीम को सपोर्ट करिए, ठीके वहाँ पर कुछ प कुछ भी नहीं हो रहा, तो अपच्छे अराम से प्यार से अगर सपोर्ट करते हैं अपनी टीम को तो उसमें क्या खरादी तो इसके अलावा भी और कुछ वहाँ से कमेंट साहे हैं तो मेरा माना है कि सिरफ इतने ही कहना चाहूं कि जब इंडिया पाकिसान खिले तो दोनों यह प्राव्स को मैं यह कहना चाहँगा कि आप अपने देश को सुपोर्ट करिये किसी भी खिलाडी को यह किसी भी व्यक्ति को ना उसके देश के बारे में कुछ गलत बोले यह क्ष्मीर के बारे में सब्सक्राइचा है थे मुझे आपर तीन्चार लोग इस तरीके के खड़े थे तो उससे आप मुझे क्या एक्सपेक्ट करते हैं कि कुछ ना बोले